हेलो एवरीवन, आज का हमारा टॉपिक है bt cotton. तो चलिए जानते हैं bt cotton क्या है। bt cotton वो cotton है जो कि बीटी क्रॉप से उगाया जाता है। तो चलिए सबसे पहले हमें हम जानते हैं कि बीटी क्रॉप क्या है। ठीक है, बीटी क्रॉप वो क्रॉप है जो कि जेनेटिकली मॉडिफाइड है। जेनेटिकली मॉडिफाइड का मतलब हुआ कि उनके उस प्लांट के जीन को मॉडिफाइड किया गया है। ठीक है, तो हम इसको ट्रांसजेनिक क्रॉप भी कह सकते हैं। यानी इस जो प्लांट है, इस प्लांट के अंदर उसके जीन में चेंजेस किए गए, उसमें मॉडिफाई किए गए और अब वो प्लांट जो है मॉडिफाई करने के बाद एक ऐसा इंसेक्टिसाइड सिक्रीट करता है जिससे जो वॉर्म है, जो कि नुकसान पहुंचाते हैं क्रॉप को, उसको वो किल कर पाता है। आइए अब जानते हैं कि इस प्लांट को जेनेटिकली मॉडिफाइड कैसे किया जाता है। सो, एक bacteria है जिसका नाम है बैसिलस थुरिंजिएंसिस, ठीक है, इसी के नाम पर बीटी नाम दिया गया है। इस bacteria के पास एक स्पेशल टाइप का प्रोटीन होता है जिसे हम लोग कहते हैं क्राई प्रोटीन। ठीक है, और ये जो क्राई प्रोटीन है एक तरह का टॉक्सिक है जो कि इंसेक्ट को किल कर देता है। ठीक है, और यही जो प्रोटीन बनाने वाले जीन्स है, साइंटिस्ट जो है इस जीन्स को इस bacteria से निकालते हैं। ठीक है, और इस जीन को निकालने के बाद इस जीन को इंसर्ट करते हैं क्रॉप के अंदर। ठीक है, जो भी cotton के क्रॉप है जिनसे हमें cotton मिलना है, उसके जीन के अंदर जब वो एम्ब्रियो स्टेज में होते हैं उस टाइम उसमें इंसर्ट किया जाता है। रिज़ल्ट ये होता है कि जब वो क्रॉप बड़ा होता है, एडल्ट होता है, तब उसके अंदर भी क्राई प्रोटीन सिक्रीट करने वाले जीन आ जाते हैं और क्राई प्रोटीन एक तरह का टॉक्सिक सिक्रीट करता है जो कि इंसेक्ट के लिए हार्मफुल है। तो जब वैसे प्लांट पे कोई इंसेक्ट आके अटैक करता है तो प्लांट के अंदर जो क्राई प्रोटीन प्रेजेंट है वो टॉक्सिन सिक्रीट करके उस इंसेक्ट को किल कर देता है, जिसकी वजह से उसका जो cotton है बहुत अच्छे क्वालिटी का मिलता है।